तो हाय गाइस, हम आ गए हैं वापस फिर से एक शानदार से वीडियो के साथ। और गाइस देख सकते हो आज गाइस एकदम नेक्स्ट लेवल मजा आने वाला है। और क्यों गाइस, आप देख सकते हो किस वजह से। तो यस गाइस, काफी टाइम से काफी लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि बर्स्ट वाला बीयू स्प्रीगन लाओ और बीयू वैल्करी लाओ। तो यस गाइस, बीयू वाला Ultimate Valkyrie और बीयू वाला बर्स्ट का स्प्रीगन आ गया है यहाँ पे। और गाइस मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ इन बेस के लिए, इनको ओपन करने के लिए, क्योंकि गाइस काफी टाइम से मैंने ऑर्डर किया था, अभी आ गया है। और अगर आपने अनबॉक्सिंग नहीं देखा, जो बड़ा सा बॉक्स मैंने काफी टाइम पहले अनबॉक्स किया था कुछ टाइम पहले, उसमें ये सब निकला था गाइस। काफी टाइम से मैं इसको ओपन करने का वेट कर रहा था। और गाइस इसके बाद जल्द ही हम ओपन करेंगे लूसीफर जो बीयू वाला है, तो उसके लिए भी मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ। तो यस गाइस, ये कुछ लास्ट रिलीजेस हैं बर्स्ट बीयू की, जो हम लोगों ने लेने में काफी देर कर दी, बट फिकर नॉट, देर आए दुरुस्त आए। तो अभी क्या करते हैं, बिना किसी देरी के इसको ओपन करते हैं। लेकिन उससे पहले एक रिक्वेस्ट है, वो क्या है गाइस, अगर इस चैनल पर नए हो तो क्या करना है, सब्सक्राइब करना है। तो भाई सब्सक्राइब करो, बहुत ज्यादा जरूरी है। सब्सक्राइब से बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है ऐसे वीडियोस बनाने का, तो सब्सक्राइब कर देना। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ही है, ठीक है। और गाइस अपने थॉट्स को किधर बताना है, कमेंट सेक्शन में। तो गाइस जो भी भड़ास है दिल में निकाल दो सारी कमेंट सेक्शन में। तो यस गाइस, ये सारी चीजें आप कर लेना। और मैं क्या करता हूं, मैं खोलता हूं गाइस इनको, क्योंकि आज आने वाला है बहुत ज्यादा मजा, इसलिए कुर्सी की पेटी बांध लो, क्योंकि ये विमान उड़ने वाला है। तो चलो बिना किसी देरी के ओपन करते हैं। तो गाइस अनबॉक्स कर लिए हमने अपने बेब्लेड्स। तो तो गाइस जो सेट आता है Beyblade Burst BU का Burst Ultimate VS Set, तो ये है गाइस वो वीएस सेट। गाइस क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसमें वैल्करी आता है, स्प्रीगन आता है, तो, तो वी और एस मिलके वीएस सेट बनता है। गाइस इसके साथ हमें ये एक वीएस गियर देखने को मिलता है। इस गियर को गाइस वीएस गियर बोलते हैं। तो ये बेसिकली गाइस जो वी गियर आता है उसी जैसा है, बट इस पे एक ये एस रिंग, स्प्रीगन की रिंग लग गई, तो ये फ्री स्पिनिंग है। तो गाइस ये वीएस गियर हम अपने बेलियल पे लगा सकते हैं। तो ये आ गया गाइस अपना डिवाइन बेलियल, इस पे लगाते हैं अपना वीएस गियर। तो इस पे गाइस बाकी दोनों गियर ऑलरेडी लगे हुए हैं, डी गियर और ए गियर, और ये लग गया वीएस गियर। तो ये अभी हो जाएगा कंप्लीट। तो गाइस ऐसा कुछ लुक आने लग जाता है डिवाइन बेलियल का। थोड़ा और कंप्लीट करने का मैं सोच रहा हूँ, मैं सोच रहा हूँ गाइस इस वाले डिवाइन बेलियल का ये एच गियर भी निकाल लेते हैं। और बताना ये सारे गियर्स गोल्डन वाले पे देने चाहिए कि इस पे देने चाहिए, मुझे नहीं पता किस पे देने चाहिए, आप लोग बोलोगे तो वैसा मैं कर दूंगा गाइस। ओके गाइस, तो ये तो लग गए हैं किसी तरह से। हाँ तो ये एच गियर सब लग गया है, अब ये लगाते हैं। ओ my God guys, ये क्या बन के तैयार हुआ है। ये डिवाइन बेलियल हो जाता है सारे गियर्स लगने के बाद, और ये लग जाता है ऐसे।
तो यस गाइस ये वाला डिवाइन बेलियल से मैंने गियर्स हटा दिए हैं और ये देखो क्या टैंक बना है। तो इसका वीडियो देखना हो तो बताना गाइस। वैसे ये सेम काम गोल्डन वाले डिवाइन बेलियल पे भी हो सकता है। तो ये इससे वीएस गियर का फायदा गाइस ये है, वीएस गियर ऐसा हो जाता है, काफ़ी हद तक दिखता है और काफ़ी स्मूथ आउट कर देता है। फिर गाइस यहाँ पे हमको एक ये की टूल मिल जाता है जिससे हम स्प्रिगन का स्पिन भी चेंज कर सकते हैं। अब गाइस मेन इंपॉर्टेंट बात पे आते हैं जो इस सेट की मेन बात है, ठीक है। तो मैं पहले इससे रिलेटेड बेस ले आता हूँ ताकि आपको अच्छे से विजुअलाइज हो सके गाइस। तो ये आप देखिएगा सिमिलैरिटी इधर पे। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे स्प्रिगन और वेलकरी हैं। तो गाइस ये जो आप आखिरी स्प्रिगन देख रहे हो ये पहले स्प्रिगन से काफी इंस्पायर्ड है और ये एस्ट्रल स्प्रिगन से भी काफी ज्यादा इंस्पायर्ड है। तो पहले तो गाइस मैं लेयर आपको कंपैरिजन दे देता हूँ थोड़ा सा। तो गाइस अगर मैं इसको ऐसे करूँ तो आप देखिए लेयर में कितनी ज्यादा सिमिलैरिटी है काफी हद तक, जो कि हम लोगों को एस्ट्रल स्प्रिगन से देखने को यहाँ पे मिलती है। और इस साइड देखें तो जो राइट पार्ट है वो काफी हद तक लेफ्ट पार्ट बन गया है, जो लेफ्ट पार्ट है वो काफी हद तक राइट पार्ट बन गया है। तो ऐसा कुछ फील दिया है। ओवरऑल अच्छा बनाया गया इसे ये बर्स्ट स्प्रिगन। तो जो लेयर की गाइस सिमिलैरिटी है वो बेसिकली एस्ट्रल स्प्रिगन से ही ली गई है। एस्ट्रल से थोड़ी सी लेयर बड़ी यहाँ पे है गाइस। जो ब्लेड है बेसिकली रिंग ब्लेड लेयर जो भी बोलो, ये एस्ट्रल से थोड़ा सा बड़ा है साइज में। फिर गाइस यहाँ पे एक डिस्क देखने को मिलती है जिसका नाम है स्प्रेड डैश। तो यस गाइस ये डिस्क का इंस्पिरेशन इसके पहले वाले से लिया गया है। तो उसमें गाइस जो स्प्रेड डिस्क आती थी उसका व्यू वर्जन बना के स्प्रेड डैश कर दिया गया है। तो ये है गाइस डिस्क। और गाइस जो मेरे पास ये स्प्रिगन एस वन का जो ड्राइवर होता है वो नहीं है, वो आता है गाइस फ्यूजन। तो यस गाइस फ्यूजन, इसमें फ्यूजन डैश दिया है, फ्यूजन का वर्जन। तो फ्यूजन होना चाहिए था बट मेरे पास फ्यूजन यहाँ पे नहीं है। तो ये था गाइस स्प्रिगन एस वन। अगर आप सारे स्प्रिगन देखना चाहते हो तो बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में। तो गाइस ये अपना कॉम्बो बन के आता है guys burst Spriggan spread dash fusion dash eight. तो यस ये काफी अच्छा कॉम्बो। देखें गाइस ये स्टॉक एस्ट्रल के कंपैरिजन में कैसा है, क्योंकि गाइस स्प्रिगन एस वन से बैटल करने का कोई मतलब नहीं है, बस दिखा रहा था मैं कि इंस्पिरेशन कहाँ से आया है गाइस। फिर गाइस यहाँ पे ये वेलकरी जो पहला वेलकरी आया था वो है गाइस वेलकरी we one, जो कि है गाइस विंग और एसील। तो गाइस जैसा कि हमने स्प्रिगन में देखा था जो ब्लेड है वो एस्ट्रल स्प्रिगन मतलब डीबी वाले स्प्रिगन से लिया गया। सेम गाइस यहाँ पे भी बीयू वाले Ultimate Valkyrie में जो ब्लेड है वो पूरा पूरा गाइस Ultimate Valkyrie का कॉपी किया गया, पूरा पूरा सारे पार्ट्स वही है, ये दोनों पार्ट एकदम सिमिलर है, बस कलर का डिफरेंस है गाइस थोड़ा सा, जो कि आप देख सकते हो। तो वो पार्ट गाइस यहाँ से लिया गया है, काफी अच्छी बात है। तो यस गाइस ब्लेड जो है वो आखिरी वेलकरी से लेने की कोशिश की गई, बट अब तो ये आखिरी हो गया है, पहले वरना ये हुआ करता था। और गाइस जो डिस्क है आप देख सकते हो वो पहले वेलकरी से लिया गया, विंग डिस्क आती थी, अब इन्होंने विंग को डैश कर दिया है बीयू में कन्वर्ट करके उसको बनाया विंग डैश। और यस गाइस ड्राइवर में भी आप देख सकते हो एसील होता था गाइस सबसे पहले वेलकरी में, तो यहाँ पे एसील डैश दिया जो कि मुझे लगता है काफी ज्यादा अच्छा ड्राइवर, काफी कंट्रोलेबल ड्राइवर साबित होने वाला है। और ये Ultimate Valkyrie गाइस एक सच में अच्छा वेलकरी साबित होगा मेरे हिसाब से, ये उतना ज्यादा पागल नहीं होगा जितना गाइस ये वाले Ultimate Valkyrie हैं।
तो ओवरऑल गाइस वैसे तो इसका कोई बैटल नहीं बनता बट मैं रेफरेंस के लिए दिखाना चाहता था। और गाइस इससे पहले हम इसकी टेस्ट पिन और बैटल की तरफ बढ़ें, मैं आपको दो और चीजें दिखा देता हूँ। तो गाइस ये दो अल्टीमेट वैल्करी और हैं। तो टोटल गाइस अल्टीमेट वैल्करी के चार रिकलर्स रिलीज हुए हैं टकारा टॉमी जो रिलीज किए हैं। सबसे पहले गाइस ये नॉर्मल वाला रिलीज हुआ था, और गाइस उसके बाद ये व्हाइट वाला था, और व्हाइट वाले ही रैंडम बूस्टर में गाइस गोल्डन मिलता है, और गोल्डन के बाद गाइस ये डार्क ब्लू और ट्रांसपेरेंट टाइप की वाइब वाला अल्टीमेट वैल्करी रिलीज किया था। तो यस गाइस टोटल चार रीकलर अल्टीमेट वैल्करी के रिलीज हुए थे। स्प्रिगन का इतना ज्यादा कुछ देखने को नहीं मिला बहुत ज्यादा। हाँ गाइस एक एस्ट्रल हेलो किटी को अगर कंसीडर करें तो वो जरूर रिलीज हुआ था। तो चलो गाइस ये सब तो फैक्ट वाली बातें हो गई, अब रियल टेस्ट करते हैं, देखते हैं स्टेडियम में कितना अच्छा परफॉर्म करता है। तो चलो बिना किसी देरी के स्टेडियम लाते हैं, इनका टेस्ट पिन और बैटल करके देखते हैं। तो गाइस अपना स्टेडियम सेटअप हो गया है और हम बैटल के लिए तैयार है। लेकिन गाइस बैटल में इससे पहले आगे बढ़ेगा और वेट हो जाए इनका, ताकि आइडिया लग जाए कि कितना वेट डिफरेंस पिछले वर्जन से इसमें आ गया है। तो अपना वेइंग स्केल आ गया है, फटाक से वेट कर लिया जाए। तो गाइस पहले अल्टीमेट वैल्करी का वेट हुआ करता था 68.8 ग्राम, तो कोई बहुत भारी बे नहीं था। अभी भी गाइस कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस मेरे हिसाब से आना नहीं चाहिए, थोड़ा ही बहुत आएगा। 69.9, तो लगभग एक से डेढ़ ग्राम का डिफरेंस आया है, एक ग्राम के उच का। अब गाइस एस्ट्रल की बारी है। एस्ट्रल गाइस कितना वेट होता था, 78 ग्राम, तो ऑब्वियसली एस्ट्रल काफी भारी हुआ करता था। अब गाइस बारी आती है Burst Spriggan की, जो कि है गाइस 75 ग्राम, तो उल्टा हल्का हो गया है। तो मुझे नहीं पता है कैसा परफॉर्म करेगा। अब गाइस एक बार जो परफेक्ट डिवाइन बेलियर बनाया था इसका वेट देख लेते हैं, ये तो मॉन्स्टर होगा। ओ भाई 87 ग्राम। तो गाइस इसका अगर <laughs> अलग से बैटल करना हो तो बताना ये क्या है भाई, ये क्या है। तो यस गाइस ये तो हो गई सारी बात। अब बैटल टेस्ट पिन वगैरह करते हैं। तो चलो गाइस बिना किसी देरी के टेस्ट पिन करते हैं। पहले पहले गाइस अल्टीमेट वैल्करी का एक टेस्ट पिन हो जाए, तो let it rip. और गाइस काफ़ी कंट्रोलेबल और काफ़ी अच्छा स्पिन लग रहा है ओवरऑल। मुझे तो ये बेब्लेड अच्छा लगा यार, पहले वाले अल्टीमेट वैल्करी से इम्प्रूव्ड है। वेट बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आया है, बट हाँ परफॉर्मेंस I think इसका अच्छा होने वाला है। तो चलो मैं अभी के लिए रोक देता हूँ इसको। ओहो लगता भी है पकड़ने पे। अब गाइस बारी है अपने स्प्रीगन की, जो कि मुझे लगता है एक स्टेमिना टाइप जैसा बिहेव करने वाला है यहाँ पे। और yes that is the case. तो यस गाइस बहुत ज़्यादा अग्रेसिव नहीं होने वाला है, बट हाँ इसका जब ये जो पॉइंटी पार्ट है नीचे फ्यूजन डैश में, वो जब घिस जाएगा तो गाइस ये एकदम अटैक होने वाला है। बट ओवरऑल मुझे नहीं लगता इतनी जल्दी घिसने वाला है, क्योंकि मैंने फ्यूजन फ्यूजन डैश यूज़ किया हुआ है गाइस, कोई नया ड्राइवर नहीं है ये। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो चलो गाइस पहले एक एक बैटल हो जाए एस्ट्रल वर्सेस एस्ट्रल की, फिर गाइस करेंगे बैटल वैल्करी वर्सेस वैल्करी की, फिर गाइस Burst Spriggan और अल्टीमेट वैल्करी की आपस में करते हैं। तो चलो गाइस स्टार्ट करते हैं। तो गाइस चलो देखते हैं पुराने वाले एस्ट्रल को Burst Spriggan हरा पाएगा या नहीं। तो गाइस ये क्या एस्ट्रल, अब बारी गाइस Burst Spriggan की, Burst Spriggan की, ये क्या गाइस Burst Spriggan. और गाइस ये जैसे डार्क वुल्फ रहता है ना गाइस एकदम मेटल सीरीज में, अगर आपको पता हो डार्क वुल्फ भी गाइस काफ़ी हद तक ऐसे ही परफॉर्म करता है।
और गाइस अपना ऐसा लग रहा है एस्ट्रल स्प्रिगन शायद यहाँ हारने वाला है, जबकि एस्ट्रल स्प्रिगन भारी है तो उसको एडवांटेज होना चाहिए कायदे से यहाँ पे। और वैसे भी हम डिफेंसिव मोड में यूज़ कर रहे हैं, फिर भी गाइस ऐसा लग रहा है Burst Spriggan काफ़ी भारी पड़ रहा है। और ये क्या एस्ट्रल स्प्रिगन जीत गया। तो ये गाइस मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कुछ इंप्रूवमेंट नहीं हुई है इधर पे। एक बार चलो ट्राई करते हैं इस चीज़ को। ये क्या गाइस अपना Burst Spriggan, अब बारी गाइस एस्ट्रल की। और लॉन्च पावर गाइस इतना ज़्यादा खतरनाक है कि ये अग्रेसिव हो जा रहे हैं दोनों। अच्छा लॉन्च पावर है। तो कहीं ना कहीं गाइस Burst Spriggan अच्छा है। पर्सनली ये कॉम्बो बाकी बेब्लेड्स के आगे हो सकता है अच्छा साबित हो, बट एस्ट्रल के आगे उतना अच्छा साबित नहीं हो पा रहा है। अभी भी एस्ट्रल पहले वाला एस्ट्रल भाई जमदार है। कोई नहीं गाइस, अब अल्टीमेट वैल्करी के अगेंस्ट ट्राई करते हैं। अल्टीमेट वैल्करी, तो मैं पहले इसको लॉन्च कर देता हूँ। ज़्यादा अग्रेसिव नहीं है कंपेयर टू डीबी वाला अल्टीमेट वैल्करी। ये हो गया गाइस, अब अपने अल्टीमेट वैल्करी की बारी है। और गाइस ये तो खतरनाक ही हो रखा है, कुछ ज़्यादा ही खतरनाक है। तो चलो गाइस डुअल लॉन्चर से करते हैं battle, ultimate Valkyrie versus ultimate Valkyrie का, क्योंकि ये बैटल बहुत ज़्यादा पागलपन वाला है। तो लेट it flip. तो पर्सनली मैं बोलूँगा पहला वाला अल्टीमेट वैल्करी अभी भी अच्छा है, बट गाइस ये भी कोई कम नहीं है, ये भी बहुत अच्छा लगा मुझे कॉम्बो। एक डेढ़ ग्राम वेट बढ़ा है और कंट्रोलेबिलिटी बहुत अच्छी हुई है, तो मुझे लगता है ये वाला अल्टीमेट वैल्करी पहले से थोड़ा बेटर है। रबर भी थोड़ा हार्ड हुआ है आई थिंक। अब गाइस इन दोनों का एक आपस में बैटल करके देखते हैं कि कैसा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है यहाँ पे। और इन दोनों पे गाइस अगर आप डिटेल बैटल देखना चाहते हो तो बताओ कमेंट सेक्शन में। तो गाइस अभी तो ये जो भी हुआ सो हुआ, पता नहीं ड्रॉ है क्या है, बट इन पे डिटेल वीडियो देखना चाहते हो तो बताओ कमेंट सेक्शन में। और गाइस इनका एक बैटल इस मॉन्स्टर से भी कर देते हैं। तो ओवरऑल गाइस इसमें काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें निकली हैं और मज़ा आ गया यार अनबॉक्स करके। और ये क्या गाइस अपना बेलियल मॉन्स्टर, अगर बेलियल हार गया ना तो दिमाग ख़राब हो जाएगा मेरा, क्योंकि इतना वेट है, इतना पावर है और हरकतें बहुत ख़राब। और गाइस नाक कटा दी बेलियल ने। तो कोई नहीं गाइस, ये सब तो लगा रहेगा। और आप अपने थॉट्स को बताओ कमेंट सेक्शन में। आज के लिए मेरी तरफ से इतना ही था। तो मैं आपसे मिलूंगा फिर किसी वीडियो में फिर किसी दिन। तब तक के लिए गाइस स्टे सेफ और हैप्पी ब्लेडिंग।